प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार Prashant Solanki English YouTube channel पर। कल से हमने एक नई सीरीज आपके लिए स्टार्ट की, 11 दिन 11 सेट्स, जिसके अंतर्गत 11 PRACTICE SET आपके लिए कराए जाएंगे। cpo और phase12 का जो आपका एग्जाम है उसको टारगेट करते हुए, और पहली ही क्लास पे आप सभी लोगों ने बड़ा जबरदस्त सा रिस्पॉन्स दिया, बहुत बेहतरीन आप लोगों के कमेंट्स आए। तो आप सभी लोगों के लिए आज ही हमारी दूसरी क्लास है, बड़ी बेहतरीन सी बड़ी शानदार सी क्लास आपके लिए रहेगी। क्वालिटी कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आए हैं, एक एक चीज को डिटेल में पढ़ाने के लिए आपके लिए आए हैं। अगर आपको प्रैक्टिस करनी है, अगर आपको सीखने का शौक है, अगर आपको पेपर में अच्छे मार्क्स लाने की इच्छा है, तो आप सभी लोग एकदम सही जगह आए हैं, सही वीडियो को आप सभी लोग देख रहे हैं, क्योंकि इस चैनल पे आपको एक्सपीरियंस जितना मेरा पेपर देने का रहा है, उसके बाद में जितना पढ़ाने का रहा है, इतने सारे बच्चों के सिलेक्शन दिलाने का जो रहा है, उस सारे एक्सपीरियंस को झोंकते हुए हम ये सारे PRACTICE SET तैयार करते हैं। इन PRACTICE SETS को बड़े डिटेल में आपको पढ़ाते हैं, जिससे कि आपको मैक्सिमम फायदा मिल पाए। अगर मैंने cpo में रैंक लाके सिलेक्शन लिया है तो आप भी ले सकते हैं, और वो सारा एक्सपीरियंस आपको बहुत कम मेहनत के साथ में मिल जाएगा। बहुत ज्यादा अगर आप जाओगे, अभी बहुत कम पेपर में टाइम बचा है, इतने सारे क्वेश्चंस हैं, एनालिसिस करोगे, क्या क्वेश्चन लगाएं, क्या नहीं लगाएं, क्या छोड़ें, क्या पढ़ें, आपको वो सब नहीं करना है। आपको जितना दिया जा रहा है अगर आप उतना पढ़ के चले जाओगे तो डेफिनेटली आप सभी लोगों को बहुत जबरदस्त, न सिर्फ जबरदस्त फायदा होगा, बल्कि आप 45 प्लस यानी 48, 47.5 या 50 मार्क्स भी लेके आओगे english सेक्शन में। तो बिना देरी किए शुरुआत करेंगे आज की क्लास की, भगवान के चरणों का ध्यान करते हुए शुरुआत करेंगे। और आज हमारी क्लास नंबर 2 है, और आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वो आप सभी लोगों के सामने है। The Taj Mahal is one of the much popular 7 wonders of the world. भाई देखो, यहां से सेंटेंस को समझने का प्रयास करेंगे। द ताजमहल, सबसे पहली बात यह है कि ताजमहल एक मॉन्यूमेंट है, हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट है। मॉन्यूमेंट्स के साथ में आर्टिकल द का प्रयोग करा जाता है, इस पॉइंट को विशेष करके ध्यान रखेंगे। सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर वर्ब आ गई, वर्ब आ गई, आगे आ गया वन ऑफ। भाई वन ऑफ के साथ में दो तीन चीजों का ध्यान रखना है। वन ऑफ अगर आपका आता है और आगे अगर आपका एडजेक्टिव आएगा तो एडजेक्टिव आएगा सुपरलेटिव डिग्री में। यहां पे आएगा आपका आर्टिकल सामान्यतः द, या फिर कोई आएगा पजेसिव केस, ठीक है, पजेसिव केस आएगा या फिर आपका आर्टिकल द आएगा। इसके अलावा अगर भाई इस वन ऑफ के बाद में यहाँ पे जो नाउन आएगी वो नाउन हमेशा और हमेशा आपकी कैसी आएगी, प्लूरल नाउन आएगी दोस्त। कौन सी नाउन आएगी, प्लूरल नाउन।
अगर हमें कभी वर्ब की जरूरत पड़ी तो वर्ब इसके लिए सिंगुलर आएगी ना कि प्लूरल, तो सिंगुलर वर्ब आएगी और प्लूरल आपका नाउन आएगा। तो यहाँ से आपने देखा वन ऑफ, वन ऑफ के बाद में द आ रखा है, बहुत जबरदस्त बात है। आगे मच आ रखा है। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जो मच है ये आपकी पॉजिटिव डिग्री होती है, ये मोर जो होता है यह कंपैरेटिव डिग्री होती है, और इसके लिए मोस्ट शब्द जो आता है वो आपकी सुपरलेटिव डिग्री होती है। तो आप सभी जानते हैं एडजेक्टिव की तीन डिग्री होती हैं, positive degree, comparative degree, superlative degree. Comparative degree E R या मोर लगा के बनाई जाती है पॉजिटिव डिग्री में, पॉजिटिव डिग्री में ई एस टी या फिर मोस्ट लगा के सुपरलेटिव डिग्री बनाई जाती है। पॉजिटिव डिग्री को हम तब यूज करते हैं जब कंपैरिजन नहीं होता है। राधिका इज ब्यूटीफुल, कोई कंपैरिजन नहीं है, पॉजिटिव डिग्री को यूज किया। हमने कहा कि राधिका आपका मतलब दो लड़कियों का कंपैरिजन कर लेते हैं, राधिका राखी से सुंदर है, Radhika is more beautiful than Rakhi, Radhika Rakhi से सुंदर है। थर्ड सेंटेंस हमने कहा कि राधिका इस दुनिया की सबसे सुंदर लड़की है, Radhika is the most beautiful girl. तो मोस्ट ब्यूटीफुल सबसे सुंदर, मोर ब्यूटीफुल कंपैरिजन तुलना के लिए, और नॉर्मल ब्यूटीफुल बिना किसी तुलना के लिए। तो बहुत सारे में से एक को चुनना हो तो सुपरलेटिव, दो लोगों के बीच में तुलना करनी हो तो कंपैरेटिव, और कोई तुलना ना हो तो पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है। आगे जब हम बढ़े तो हमने देखा कि मच की जगह पे क्या क्या लगा सकते हैं, तो नो सब्स्टिट्यूशन तो हो नहीं सकता क्योंकि पॉजिटिव नहीं, हमें कौन सी डिग्री चाहिए थी, सुपरलेटिव। मोर कंपैरेटिव है नहीं आ सकता है, मच मोर भी कंपैरेटिव है नहीं आ सकता है, मोस्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी सेंटेंस को आगे देखेंगे। Is one of the much popular, तो मोस्ट पॉपुलर हो गया। सेवन वंडर्स, नाउन कैसा आ गया, प्लूरल आ गया, बहुत बढ़िया। ऑफ आपकी प्रेपोजिशन आ गई और इसके लिए ऑब्जेक्ट आ गया द वर्ल्ड। वर्ल्ड के आगे सामान्यतः आर्टिकल द आता है, इस बात का भी विशेष ध्यान रखेंगे। तो आप सभी लोगों ने ये इस प्रकार से क्वेश्चन पूरा देखा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Select the correct option to substitute the underlined segment in the given sentence. If no substitution is required select no substitution. He is faster than smarter. भाई ध्यान दीजिएगा, अगर देन के बाद, बहुत सिंपल सिंपल आपको तरीके बता रहा हूं, अगर कोई एडजेक्टिव आपको दिखाई देता है तो ध्यान देना ये एडजेक्टिव हमेशा और हमेशा कौन सी डिग्री में रहेगा, पॉजिटिव डिग्री में। इस देन के पहले भी जो एडजेक्टिव रहा होगा वो कौन सी डिग्री में रहेगा, पॉजिटिव डिग्री में। और इस एडजेक्टिव के पहले क्या लगाना पड़ेगा, मोर लगाना पड़ेगा। चाहे एडजेक्टिव एक सिलेबल का है, चाहे दो सिलेबल का है, चाहे चार सिलेबल का है। सामान्यतः क्या होता है, किसी भी एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री बना, सॉरी कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए हम या तो मोर उसके पहले लिखते हैं या उसके पीछे ई आर जोड़ देते हैं।
कब ई आर जोड़ते हैं और कब मोर लिखते हैं? दोस्त, अगर एक सिलेबल का एडजेक्टिव है तो उसके लिए हम ई आर जोड़ते हैं और एक से ज़्यादा सिलेबल के लिए हम मोर जोड़ते हैं। अब सिलेबल का मतलब क्या होता है सर? सिलेबल का मतलब होता है सर किसी भी शब्द के अंदर स्वर ध्वनियों की संख्या, किसी शब्द के अंदर कितनी स्वर ध्वनि होती है उनकी संख्या को सिलेबल कहते हैं। अब सिलेबल कैसे काउंट करते हैं सर, कैसे गिने? एक तरीका तो ये है कि एक बार सेंट वर्ड को देखो, उसके उस शब्द में जितनी जगह पे वोवल है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ जितने वोवल हैं, अगर एक जगह पे तीन इकट्ठे हैं तो वो एक सिलेबल है, दो इकट्ठे हैं तो भी एक सिलेबल है, और एक अकेला है तो भी एक सिलेबल है। अगर अलग-अलग जगह पे हैं तो जितनी जगह, जितनी जगह पे हैं उतने सिलेबल होते हैं। लास्ट में अकेला ई आ रखा है तो उसको काउंट नहीं करते हैं, तो सिलेबल इतने ही होते हैं। ये बात समझ आई? सिलेबल आपके ऐसे काउंट करते हैं। दूसरा तरीका यह है, जो मेरी एक ट्रिक है जिसको मैं अक्सर आपको पुष्पा ट्रिक के नाम से बताता हूँ। और पुष्पा ट्रिक क्या है? पुष्पा ट्रिक बेसिकली ये है, आपको अपना ये हाथ यहाँ रखना है, उस एडजेक्टिव को बोल के देखना है जिसमें आपको सिलेबल चेक करने हैं। उस एडजेक्टिव को बोलने में ये आपकी जो चिन्ह है, जो थोड़ी है, ये आपके हाथ को जितनी बार टच करेगी उतने ही सिलेबल है। जैसे हमने कहा वाइज, एक बार टच किया एक सिलेबल है, इसीलिए वाइजर लिखते हैं। हमने कहा पोलाइट, दो बार आ रहा है, ठीक है। हमने कहा लाइक कोई भी एडजेक्टिव यहाँ पे जैसे स्मार्ट था, हमने कहा स्मार्ट, स्मार्ट एक बार आ रहा है तो स्मार्टर लिखते हैं। फास्ट एक बार टच कर रहा है, फास्टर लिखते हैं। लेकिन ध्यान क्या देना है, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल तो दो तीन बार टच कर रहा है तो हम कह सकते हैं आसानी से आपका कि दो से ज़्यादा सिलेबल है। अब आप क्या देखोगे भाई, चाहे एक सिलेबल हो एक से ज़्यादा हो, कुछ भी, यहाँ पे ई आर वाला एडजेक्टिव नहीं आता, हमेशा कौन सा वाला आता है, पॉजिटिव डिग्री वाला, और उसमें क्या लिखते हैं, मोर। अगर पीछे एडजेक्टिव है तो यहाँ पे आपका इस स्ट्रक्चर के हिसाब से कौन सा आंसर सही हो जाएगा, तो आप कहोगे sir more fast than smart, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ये स्ट्रक्चर क्यों यूज करते हैं, ध्यान देना। जब एक ही व्यक्ति की दो क्वालिटीज को कंपेयर करना हो, दो एडजेक्टिव आए हैं यानी कि दो क्वालिटी हैं, एक ही व्यक्ति की दो क्वालिटीज को कंपेयर करना हो तो हम ये वाला स्ट्रक्चर लगाते हैं। अगर आपका then के बाद में, अगर then के बाद में क्या हो, कोई नाउन हो या आपका कोई प्रोनाउन हो, तो ऐसे केस में then के पहले कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और ये हम तब प्रयोग करते हैं जब दो व्यक्तियों का कंपैरिजन करते हैं। दो व्यक्ति कैसे, दो व्यक्ति या वस्तु, एक नाउन या प्रोनाउन ये और एक नाउन या प्रोनाउन यहाँ पे जो सब्जेक्ट में रहा होगा, उन दोनों का कंपैरिजन करते हैं। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ देखेंगे। अगला आपका वर्ड है रिजॉइंडर। रिजॉइंडर, रिजॉइंडर का एंटोनिम पूछा है भाई साहब। देखो रिजॉइंडर का मतलब क्या होता है, एकदम वो एक शब्द होता है रिपार्टी, रिपार्टी या रिटॉर्ट, रिपार्टी, रिटॉर्ट, इसका मतलब होता है जो क्विक जवाब देते हैं ना, तेजी से दिया गया आंसर रिजॉइंडर कहलाता है। खास करके ऐसा आंसर जो कि फनी हो, थोड़ा सा विचित्र हो, उसको रिजॉइंडर बोल देते हैं। तो रिजॉइंडर बेसिकली क्या हो जाएगा, आंसर है। तो एंटोनिम में इसके में क्या बनेगा, क्वेश्चन। अब क्वेश्चन का मीनिंग एक्सपेडाइट का मतलब होता है किसी चीज के मतलब थोड़ा सा तेज कर देना। ऑर्डिनरी साधारण होता है, रिप्लाई जवाब होता है, रिक्वेस्ट में हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं। तो रिजॉइंडर आंसर है और रिक्वेस्ट एक क्वेश्चन होता है, प्रश्न होता है, इसीलिए रिक्वेस्ट आपका करेक्ट एंटोनिम हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला जो आपका क्वेश्चन है उसको एक बार। The capacity for being useful for some purpose, the capacity for being useful for some purpose, किसी पर्पज के लिए जो आपकी कैपेसिटी होती है यूजफुल होने की, उसको क्या बोल देते हैं भाई साहब। देखो गेन का मतलब क्या है, गेन का मतलब है लाभ। डिजायरेबिलिटी का मतलब है किसी चीज का डिजायरेबल होना। डिजायरेबल का मतलब है मतलब किस डिजायर, सपना, चाहत, तो जो चीज चाहत करने लायक है वो डिजायरेबल हो जाती है। डिजायरेबिलिटी का मतलब भी किसी चीज की चाहत हो जाता है, ठीक है। एड का मतलब मदद हो जाता है, एड मतलब मदद। और यूटिलिटी का मतलब हो जाता है उपयोगिता। तो यूटिलिटी सही आंसर है, क्योंकि यहाँ पे हम किसी चीज का यूजफुल होना यानी कि किसी कोई चीज कितनी यूटिलिटी की है वो बात करी जा रही है। आगे, Raman ate the cake and exclaimed that it tasted sweetly. भाई साहब रमन सेंटेंस का सब्जेक्ट है, ओके, क्योंकि यह एक नाउन है तो अब क्योंकि व्यक्ति का नाम है तो नाउन है, प्रॉपर नाउन है ये। आगे वर्ब आ गई एट, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ईट वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो पास्ट का टेंस चल रहा है यहाँ पे, ठीक बात है। रमेश एट, क्या खाया उसने, द केक, द केक आपका सब्जेक्ट बन गया। आगे एंड आ गया, एंड से हम दो वर्ड्स को कनेक्ट कर सकते हैं, दो फ्रेजेस को कर सकते हैं, दो क्लॉजेस को कर सकते हैं। अब हमें कनेक्ट किया आगे एक्सक्लेम्ड, एक्सक्लेम्ड यानी कि एक we to है, तो हम कह सकते हैं एट को और एक्सक्लेम्ड को कनेक्ट किया गया है। एक्सक्लेम जो वर्ब है इसके बाद में साधारणतः that clause आती है तो that conjunction आ गया, आगे सब्जेक्ट आ गया इट, इट सब्जेक्ट है, आगे इस इट सब्जेक्ट के लिए वर्ब आएगी तो कौन सी फॉर्म में आनी चाहिए, we to, we to आ रखा है क्योंकि आगे भी पास्ट है तो पीछे भी पास्ट रहेगा, ठीक है। इट टेस्टेड, अब टेस्ट वर्ब आपकी कैसी वर्ब है, टेस्ट वर्ब आपकी स्टेटिव वर्ब है, स्टेट को दिखाती है और ये बता रही है कि किसी चीज का टेस्ट कैसा है। और वैसे ये लिंकिंग वर्ब होती है। दोस्त लिंकिंग वर्ब क्या होती है, लिंकिंग वर्ब क्या होती है? लिंकिंग वर्ब ऐसी क्रियाएं जो एक कॉम्प्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट से जोड़ती हैं वो लिंकिंग वर्ब कहलाती हैं। और लिंकिंग वर्ब के बाद में एडजेक्टिव आते हैं, एडवर्ब नहीं। आप कहोगे कि सर यहाँ पे ये तो एडवर्ब लगा रखा है स्वीटली, तो स्वीटली नहीं मेरे दोस्त, क्या आएगा? स्वीट आएगा। तो कौन से पार्ट में एरर है आप बता सकते हैं? आप कह दोगे सर डी पार्ट में एरर है, डी पार्ट में। अगर मैं कुछ टेस्ट कर रहा हूं तो वो एक एक्शन है, ऐसे केस में एडवर्ब आ सकता है। लेकिन किसी चीज का स्वाद बता रहे हैं, केक कैसा है, केक स्वीटली नहीं है, केक स्वीट है। दूध कैसा है, दूध स्वीटली नहीं है, दूध स्वीट है। ठीक है, आगे देखेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ अगर बढ़ेंगे तो he has won the medal for the twelfth time. अब ट्वेल्थ की करेक्ट स्पेलिंग पूछिए। आप में से बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि जब ट्वेल्थ की स्पेलिंग हम सही लिखते हैं तो उसमें एफ का भी यूज किया जाता है। तो T W E L F T H, T W E L F T H, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन। तो ट्वेल्थ, ठीक है, आगे देखेंगे अगला आपका क्वेश्चन है identify the segment that correctly uses the indefinite article. कौन सा सेंटेंस ऐसा है जिसमें इंडेफिनिट आर्टिकल सही है? There are, यानी कि देयर एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के तरीके से काम करता है, वैसे ये एडवर्ब ऑफ प्लेस होता है। There are, are अगर आया है तो इसका मतलब है सब्जेक्ट आपका ये प्लूरल है, तो थ्री कार्स प्लूरल सब्जेक्ट आ गया। और तीनों कार्स को क्या कर रखा है? पार्क कर रखा है। पार्क करने का मतलब होता है किसी कार को कहीं पर खड़े कर देना, ठीक है। और कहाँ पे पार्क किया गया तो आउटसाइड आपका एडवर्ब हो गया, ठीक बात है। आगे देखेंगे, कहा गया है एन मर्सिडीज, मर्सिडीज का साउंड म से शुरू होता है इसीलिए ये नहीं हो सकता, एन नहीं आएगा, ए आना चाहिए। आगे देखो ए मर्सिडीज लिख रखा है लेकिन एन जैगुआर, जैगुआर का साउंड ज से शुरू हो सकता होता है इसीलिए ये नहीं आ सकता। आगे देखो a Mercedes, a Jaguar and a Fiat, तो हम कह सकते हैं तीनों में ए आ रखा है। यहाँ पे देखो एन जैगुआर, तीन ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो गए, C option is the correct answer. आगे देखेंगे select the most appropriate idiom to fill in the blank. Idiom बताना है, चूज। अब देखो आपको इस पूरा कॉन्टेक्स्ट को समझना है, उसके हिसाब से ईडियम बताना है। देखो थोड़े मुश्किल ईडियम्स आ जाते हैं कई बार cpo में, तो ध्यान देंगे। Choosing not to pursue a degree, कहा गया है कि जो मैंने चूज किया, और क्या चूज किया था, नॉट टू परस्यू, मेरा डिसीजन था कि मैं परस्यू नहीं करूंगा। क्या परस्यू नहीं करूंगा? डिग्री। किसमें डिग्री? कंप्यूटर इंजीनियरिंग में। वॉज डैश, वह डैश था, वह डैश था एज, क्योंकि दी मार्केट फॉर देम, क्योंकि उनके लिए मार्केट इज एक्सट्रीमली लिमिटेड, क्योंकि उनके लिए लिमिटेड है मार्केट आजकल, नाउ अडेज, नाउ अडेज यानी आजकल। कहा है कि मेरा इंजी-, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में डिग्री ना लेना चूज मतलब ना करना कैसा था। अब देखो हमने कहा मार्केट लिमिटेड है, मान लीजिए मैंने बीएससी की है, मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग करना चाह रहा था लेकिन मैंने नहीं की, और आज मैं देख रहा हूँ कि कंप्यूटर इंजीनियर्स के लिए तो जॉब ही नहीं है, मार्केट बहुत कम है, तो मुझे खुशी होगी कि यार बढ़िया रहा कंप्यूटर इंजीनियरिंग नहीं की तो मुझे भी नहीं जॉब मिलती, इतना कंपटीशन है। मैं इस बात पर खुश होऊँगा, खुश होऊँगा तो हमें कैसा शब्द चाहिए? पॉजिटिव नेचर का शब्द चाहिए कि नहीं चाहिए? एकदम सही बात है। देखो a cut above, a cut above का मतलब होता है कोई व्यक्ति जो बाकी सबसे ऊपर के लेवल का हो। तो हम ये थोड़ी ना कहेंगे वॉज कट एबव, नहीं, ऊपर के लेवल की बात नहीं कर रहे हैं हम। एक दे रखा है एयरी फेयरी, इसका आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स में। बड़ा अच्छा ईडियम है एयरी फेयरी, खास करके रिलेशनशिप्स के लिए हम यूज कर लेते हैं। तो इसका करेक्ट मीनिंग क्या है अगर मैं बता ही दूँगा तो फिर क्वेश्चन ऑफ द डे कैसे बचेगा। तो ये आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, एयरी फेयरी। बढ़िया ईडियम है, अच्छा लगा मुझे, इसीलिए आप सभी लोगों को, अरे ये दिल क्यों बना दिया, चलो कोई नहीं, दिल बना दिया, ठीक है। एयरी फेरी आपको इसको कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्या है एयरी फेरी, ठीक है। एयरी फेरी का मीनिंग ये है आपका question of the day, question of the day. तो Q O D, Q O D comment करके बताना है आंसर क्या होगा। बाकी इसका आंसर ये नहीं है। An elevator pitch, an elevator pitch का मतलब क्या होता है, खास करके कोई इंट्रोडक्टरी स्पीच जो होती है उसको बोल देते हैं। बाकी एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, कोई चीज जो शुरू में खराब लगे लेकिन बाद में अच्छी साबित हो, वही होती है ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। अब आप यहाँ पे यही तो कहना चाहते हैं कि अच्छा रहा मैंने नहीं किया, शुरू में मुझे बुरा लगा होगा, पापा ने कहा कंप्यूटर इंजीनियरिंग नहीं करनी है, शुरू में बुरा लगा, कुछ नहीं करने देते हैं मुझे, लेकिन धीरे धीरे पता चला कि अच्छा हुआ नहीं की, बड़ा बेकार करियर था। तो the correct answer is blessing in disguise, blessing in disguise. आगे देखेंगे, one who settles in another country, जो किसी दूसरे कंट्री में सेटल होता है। अब देखो इस सेंटेंस को थोड़ा समझने की जरूरत है। एक शब्द मतलब इस क्वेश्चन को, एक है रेजिडेंट, रेजिडेंट का मतलब है कहीं का निवासी, ट्रैवलर का जो जगह जगह ट्रैवल करता है, रेफ्यूजी जो किसी दूसरे देश में जाके सेट हो जाते हैं, और एमिग्रेंट का मतलब है जो किसी देश से हमारे देश में आता है। अब कायदे से cpo में इसका जो करेक्ट आंसर दिया गया था वो एमिग्रेंट दिया गया था, बट इसका एमिग्रेंट उतना आंसर अच्छा हो नहीं सकता है। देखिएगा, अगर कोई हमारे देश में आया है तो आने वाला पर्सन एमिग्रेंट होता है, जो यहाँ से दूसरे कंट्री में जा रहा है उसको हम ई वाला एमिग्रेंट बोलते हैं। तो यहाँ पे एमिग्रेंट और रिफ्यूजी दोनों पॉसिबल है वैसे, बाकी cpo में आंसर की में एमिग्रेंट दिया था। मैंने रिसेंटली रैंकर्स गुरुकुल पे जो ईडियम्स की मैराथन ली थी, मैंने उसमें रिफ्यूजी आंसर करा दिया था। रिफ्यूजी भी उतना गलत नहीं है, कई बार ssc इस तरीके से आंसर दे देता है, ठीक है। तो रिफ्यूजी का मतलब है जो दूसरे देश में जाके शरण लेते हैं, हालाँकि वो सेटल नहीं होते, शरण लेते हैं। और एमिग्रेंट वो होते हैं जो किसी देश से आके हमारे देश में सेटल होते हैं।
तो हमारे देश की बात यहाँ पे नहीं है, इसलिए ये गलत कहना चाहिए। और क्योंकि ये टेम्परेरी होते हैं तो सेटल होने वाली बात के लिए ये गलत होना चाहिए। तो दोनों में से दोनों टच एंड गो है, आप SSC ने ये मार्क कर दिया, आप वो भी मार्क कर सकते थे। ऐसे क्वेश्चंस अक्सर करके रिपीट नहीं होते हैं, बाकी बाई चांस रिपीट हो जाए तो इसी को मार्क कर देना भाई, क्योंकि SSC ने पहले यही मार्क किया था। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है एसेट। एसेट, और एसेट का मतलब होता है, इसको एंटोनिम पूछा है। एसेट का मतलब है कोई वैल्यू वाली चीज, कोई चीज जिसकी बड़ी वैल्यू है, तो इसका एंटोनिम पूछा है तो क्या हो जाएगा। देखो मोल का मतलब होता है एक तरीके से तिल कह सकते हैं, जैसे मेरे हाथ पे ये तिल है, ठीक है। वेल्थ का मतलब पैसा होता है, रेफ्यूज का मतलब शरण होता है, रिफ्यूजी शरणार्थी होते हैं और रेफ्यूज का मतलब शरण होता है। लाइबिलिटी का मतलब होता है बोझा, एसेट का मतलब है जो बहुत वैल्यू का आदमी है, और लाइबिलिटी यानी जो किसी पे बोझा बन गया, तो ये नहीं आंसर, मतलब ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, लाइबिलिटी एंटोनिम है क्योंकि। आगे देखेंगे, we should ask Emily to join our team, she is as keen as butter, वह उतनी कीन है जितना बटर। अब देखो ये करेक्ट ईडियम इसका पूछा गया है कि क्या होगा। Correct idiom as keen as butter नहीं होता है, एज कीन एज मस्टर्ड होता है। इसका मतलब होता है कोई जो बहुत उत्साहित है किसी चीज को लेके, as keen as mustard, as keen as mustard. आगे देखेंगे, all my efforts went in vain, कहा गया है appropriate idiom to fill in the blank. The project on which I was working for the last two months has failed. पिछले कुछ टाइम से काम कर रहा था दो महीने से और वो फेल हो गया है। अब फेल हो गया इसीलिए क्या करना पड़ेगा, एंड वी आर डैश। अब हम कहाँ पे हैं, एक है अराउंड द बेंड, एक है ऑन द फ्लाई, एक है in the seventh heaven. In the seventh heaven खुशी वगैरह के लिए होता है। ऑन द फ्लाई का मतलब होता है मोशन, राउंड द बेंड का मतलब होता है अराउंड द बेंड या राउंड द बेंड, दोनों तरीके से इस ईडियम को बोला जाता है। इसका मतलब होता है मैड, पागल हो जाए एकदम, एनर्जी पागल एकदम। और बैक टू स्क्वायर वन का मतलब होता है जहां से शुरू किया था वहीं आ जाए। कहा गया है कि प्रोजेक्ट फेल हो गया है और हमने जहां से शुरू किया था हम वहीं पे पहुंच गए, and we are back to square one. Back to square one का मतलब जहां से शुरू किया था वहीं पे आ जाना। आगे देखेंगे, अब देखो choose the most suitable idiom for the given situation. एक सिचुएशन दी गई है, इसके लिए मोस्ट सूटेबल ईडियम आपको बताना है। कहा गया है Ravi has a strong desire, Ravi की एक स्ट्रॉन्ग डिजायर है to be in college hockey team, college hockey team में होने की दिस ईयर, इस साल, and he is working hard to gain such skills, और वो हार्ड वर्क कर रहा है ऐसे स्किल्स को गेन करने का, to fulfil his goal of life, जिससे कि वो फुलफिल कर पाए अपने जीवन का जो गोल है। He has clearly made up, वह पूरे तरीके से साफ तौर पर मेड अप कर चुका है अपना माइंड, अपना दिमाग जो है वो फाइनल कर चुका है टू अचीव हिज टारगेट, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए।
अब इसके लिए कौन सा ईडियम होगा? पहला है to make the cut. To make the cut का मतलब होता है सिलेक्शन होना। क्या रवि का सिलेक्शन हो गया है? बेटा अभी उसने टारगेट किया है, सिलेक्शन नहीं हुआ है। To move the goal posts, इसका मतलब होता है अपने टारगेट से, अपने सपनों से भटकते रहना, भटक नहीं रहा है, एक टारगेट फिक्स कर लिया है। एक, एक है आपका to rise to the occasion, मौका मिलने पर एकदम बढ़िया परफॉर्म करना। जैसे रिसेंटली आपने देखा मयंक यादव, मतलब आजकल सेंसेशन बने हुए हैं क्रिकेट में, उनको जैसे ही पहले मैच में मौका मिला उन्होंने पहले ओवर में आके ही 155 तक की स्पीड से बॉल फेंक दी। He rose to the occasion, मौके का पूरा फायदा उठा के चमक जाना। क्या उसको मौका मिला है? अभी नहीं मिला, इसलिए ये नहीं हो सकता। सेट साइट्स ऑन, साइट का मतलब होता है नजर, निगाह, अपनी निगाह किसी पे सेट कर लेना। जैसे आपने भी किसी ने किसी पे तो अपनी निगाह सेट कर ही रखी होगी। अरे बदतमीज नौकरी पे है, जैसे M E A, C S S, income tax, excise, इन सब में से है ना। आगे देखेंगे अगला आपका जो क्वेश्चन है, select the sentence that has a spelling error. Spelling error बड़ा बोरिंग लगता है मेरे को स्पेलिंग एरर का क्वेश्चन। कहा गया है the art of living is learned easily by those who are positive and optimistic. Art of living आसानी से सीखी जा सकती है उन लोगों के द्वारा जो पॉजिटिव है और ऑप्टिमिस्टिक हैं, आशावादी हैं। सब ठीक लग रहा है। Second sentence, we can learn a lot about the art of living. हम आर्ट ऑफ लिविंग के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं by having a peep into the lives of great man. Peep का मतलब होता है झांकना, और ये नाउन वर्ब दोनों तरीके से आ सकता है। आप कहोगे कि सर इसका मतलब हो गया कि हम आर्ट ऑफ लिविंग के बारे में जान सकते हैं अगर हम जो महान लोग हैं उनकी लाइफ में थोड़ा झांक के देखें, मतलब उनकी बायोग्राफी वगैरह पढ़ें, उनकी लाइफ स्टोरी जानें, सब सही लग रहा है। The daily routines of these great man disseminate, disseminate, disseminate गलत है, इसको पढ़ते हैं डेसिमिनेट, ई आता है इसमें, disseminate, disseminate that they are different. Disseminate का मतलब होता है कुछ फैलाना, कुछ देना, और उनकी लाइफ जो है, जो डेली रूटीन है वो हमें बताते हैं, ये इंफॉर्मेशन देते हैं। कुछ फैलाना यानी जानकारी फैलाना, इंफॉर्मेशन फैलाना, दैट दे आर डिफरेंट, कि वह डिफरेंट है। Their unique life styles help us learn certain habits and practices that they follow. उनकी जो यूनिक लाइफ स्टाइल्स होती हैं वो हमें हेल्प करती हैं सीखने में, कि मतलब वो प्रैक्टिसेस जानने में जो उन्होंने फॉलो की।
आगे देखेंगे, you arrived two days ago, you sentence का सब्जेक्ट है, अराइव्ड आपकी वर्ब है, टू डेज एगो आपका एडवर्ब ऑफ टाइम है। पास्ट का टाइम गिवन है तो पास्ट की we to लगा रखी है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, एकदम सही है। By the time, by the time, by the time के साथ में आगे प्रेजेंट का इंडेफिनिट टेंस आ रखा है। मैंने जो पिछली क्लास थी रैंकर्स गुरुकुल पे क्लास नंबर वन जो कॉन्सेप्ट वाली थी उसमें ये बात समझाई थी कि बाय द टाइम के साथ में क्या आता है, अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट इधर है तो फ्यूचर का परफेक्ट आ जाएगा। You will have spent nine days here, जब तक आप जाओगे तब तक आप नौ दिन निकाल चुके होगे, यानी सात दिन बाद आप जाओगे। सब सही लग रहा है, सब सही लग रहा है, तो नो एरर नाम का एक ऑप्शन है, उसको मार्क कर देना भाई। आगे देखेंगे अगला आपका question, I wanted to buy a candle holder. I sentence का सब्जेक्ट है, वांटेड आपकी वर्ब है। देखो भाई मेरे साथ साथ क्वेश्चंस करना जरूर, आप करोगे नहीं मेरे सोल्यूशन देख के फायदा नहीं होगा उतना, साथ साथ करना है। I wanted to by, मैं चाहता था खरीदना, क्या? कैंडल होल्डर, जो कैंडल होल्डर होता है वो, बट लेकिन द स्टोर, स्टोर के पास में did not have one, store के पास में नहीं था, नाउन की रिपीटेशन हटाने के लिए वन लगाया है। सो, इसलिए I got a cake, मुझे एक केक मिला। अब यहाँ पे आप देखोगे सो, आप कहोगे सर फुल स्टॉप के बाद में कोऑर्डिनेट कंजंक्शन आ रखा है, यह गलत होना चाहिए, पर मेरे भाई ध्यान रखना ये सो हो गया, येट हो गया, ये कंजंक्शन होने के साथ साथ एडवर्ब भी होते हैं, और जब ये एडवर्ब होते हैं तो सामान्यतः इनके बाद में कॉमा आता है। सो के बाद में यहाँ कॉमा आ रखा है, इसका मतलब है ये एडवर्ब है, और अगर ये एडवर्ब है इसका मतलब है कि ये सेंटेंस सही है, इसका मतलब है ये भी नो एरर है। थोड़ा डाइजेस्ट करना मुश्किल लगता है कि लगातार दो नो एरर कैसे आ गए, लेकिन आ सकते हैं एग्जाम में, इसीलिए beware. Next, I think we should dash before buying this car. I think we should dash, idiom fill करना है, ईडियम पे बहुत क्वेश्चन डाले आज, है ना। एक है ईट लाइक अ हॉर्स, घोड़े की तरह खाना यानी ज्यादा खाना, बहुत खाना, एकदम बहुत ज्यादा। तो हम क्या ये कह रहे हैं कि कार खरीदने से पहले बहुत खा लें ना, सेंस नहीं बनता है। एक है get off our high horses, get off our high, get off high horse का मतलब होता है ऊंची ऊंची बातें जो हम कर रहे हैं वो बंद करके जमीनी स्तर की बातें कर लेते हैं। तो कार खरीदने से पहले ऐसा क्या जरूरत पड़ रही है कि ये करना है? बिल्कुल नहीं। Stop to change horse, stop to change horse का मतलब है पूरा सिस्टम बदल देना। कार खरीदने से पहले सिस्टम क्यों बदलना है? Hold our horses, hold our horses का मतलब है कि हमें जल्दबाजी नहीं करनी है, कार को खरीदने से पहले जल्दबाजी नहीं करनी है, रुकना है, देखना है, परखना है। यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे देखेंगे नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, the study of human mind. Human mind की स्टडी को क्या कहते हैं? माइक्रोबायोलॉजी होता है छोटे सूक्ष्म जीवों का अध्ययन। एंथ्रोपोलॉजी होता है जो ह्यूमन विकास है, ह्यूमन लाइफ है उनका। एपिडेमोलॉजी होता है जो एपिडेमिक होता है ना आपका, पेंडेमिक, उसका यानी डिसीज, बीमारी फैलने वाली, उसका अध्ययन है ना, उसकी रोकथाम। और साइकोलॉजी होता है आपका दिमाग से संबंधित। आगे देखेंगे अब prime minister of India. Okay भाई, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एक डेफिनेट पोस्ट है, डेफिनेट पोस्ट है तो अ नहीं द का प्रयोग किया जाएगा। The prime minister of India, the president of India, the chief minister of Uttar Pradesh, इस टाइप के सारे फ्रेजेस में आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है। तो the prime minister of India subject है, विल आपकी हेल्पिंग वर्ब है, एड्रेस आपकी मेन वर्ब है। किसे एड्रेस करेंगे? The nation. कब एड्रेस करेंगे? टुडे। और कहाँ एड्रेस करें, कब, कब? Today on the occasion of Independence Day, Independence Day के मौके पे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? So the prime minister of India, option C. आगे, what a small world, appropriate meaning बतानी है। ये हम कब बोलते हैं व्हाट अ स्मॉल वर्ल्ड? जैसे मान लीजिए मैं हूं और चलो मैं अपने ऊपर नहीं आपके ऊपर एग्जांपल देता हूं। आप हैं और आपके जीवन में कोई है, आप दोनों बिछड़ गए। आपने बिछड़ने के गम में बहुत पढ़ाई की, बहुत मेहनत की और आपने बढ़िया नौकरी लगाई, आप सेलेक्ट हो गए एमईए में, उसकी कहीं शादी हो गई, उसके घर वालों ने उसकी शादी बहुत पैसे वाले आदमी से करी। इधर एमईए में सेलेक्ट होके आपकी पोस्टिंग आ गई, आपको यूरोप जाने का मौका मिला, आप यूरोप गए, आपको सरकार की तरफ से एक बढ़िया सा क्वार्टर मिला और उस क्वार्टर में बगल वाले ही घर में वो जिसकी शादी बहुत पैसे वाले घर में हुई थी, उसका पति विदेश में जाके सेट हो गया, तो वो भी वहाँ चली गई और वो आपको वहाँ मिल जाती है। आपका रिएक्शन क्या होगा? What a small world, दुनिया कितनी छोटी है, हम कहाँ आके मिल गए। यानी कि क्या कोइंसिडेंस है कि हम यहाँ पे एक साथ हैं इतने दिन बाद। तो जब भी कोइंसिडेंस की बात करनी हो तब हम बोलते हैं व्हाट ए स्मॉल वर्ल्ड। ये कहानी पूरी तरह से काल्पनिक है और ये सिर्फ इसलिए सुनाई गई है कि ये ईडियम आपको जीवन भर के लिए याद हो जाए। आगे देखेंगे अगला आपका क्वेश्चन। ओके, ये है एक आपका क्लोज टेस्ट। साउथ कोरिया, देखो मैं साइड हो जाता हूँ, एक बार रोकेंगे और खुद से अटेम्प्ट करने का प्रयास करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। South Korea is the most cosmetically dash country on earth. कहा गया है कि पृथ्वी पर, ध्यान देना ऑन अर्थ लिखते हैं, ऑन द अर्थ नहीं लिखते। ऑन अर्थ का मतलब होता है इन द वर्ल्ड।
कहा गया है कि पृथ्वी पर कॉस्मेटिकली सबसे, मतलब मोस्ट है तो सबसे एडवांस्ड है। प्रिमिटिव का मतलब होता है पुरानी, अर्ली का मतलब भी पुरानी का ही होता है, और एंशिएंट का पुराना, एडवांस्ड का मतलब है सबसे आगे। यहाँ पे क्या कहा गया है, beauty editors estimate that it is because of the government's heavy investment. अगर सरकार हैवी इन्वेस्टमेंट कर रही है, और आगे लिखा है इट इज अहेड, ये आगे आगे है, यानी कि मोस्ट एडवांस्ड हो जाएगा। यहाँ पे कहा गया है कि पृथ्वी पर सबसे एडवांस्ड कंट्री है। ब्यूटी एडिटर्स, जो ब्यूटी एडिटर्स हैं वो एस्टिमेट करते हैं, अनुमान लगाते हैं that it is because of the government's heavy investment, सरकार का हैवी इन्वेस्टमेंट है इस इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री पर होगा, इंडस्ट्री से होगा, इंडस्ट्री के द्वारा होगा या इंडस्ट्री में। इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में होता है, इसीलिए इन द इंडस्ट्री आपका करेक्ट प्रेपोजिशन है। इट इज अहेड, यह आगे है, ऑफ इट्स कॉम्पिटिटर्स, अपने कॉम्पिटिटर्स से, एंड इट्स सिटीजन्स, और इसके सिटीजन्स जो हैं, dash twice as much on skin care products as consumers in the United States, the UK and France. France के, यूके के और यूएस के मिला के जितना खर्च करते हैं उसका डबल खर्च कर लेते हैं ये। इसका मतलब है खर्च करने की बात है, खर्च करने की बात है तो स्पेंड हो जाएगा। आगे देखो प्रोपोगेट करने की बात, प्रोपोगेट करने का मतलब है अपनी बातों को फैलाना, ये बात फैला नहीं रहे हैं यहाँ पे। चेरिश करने का मतलब है किसी चीज़ को एंजॉय करना, यहाँ पे एंजॉय करने की भी बात नहीं है। ट्वाइस यानी कि खर्चे की बात है, और कंप्लाई करने का मतलब फॉलो करना। आगे देखेंगे कोरियन शॉपर्स, जो कोरिया के शॉपर्स हैं यानी खरीदने वाले लोग हैं, are dash the world's most discerning. कहा जाता है कि ये दुनिया के सबसे डिसर्निंग क्या है। अब देखो यहाँ पे कहा गया कि शायद ये दुनिया के सबसे डिसर्निंग है। दो का कोई सेंस नहीं है यहाँ पे, और ऑल दो का कोई सेंस नहीं है, क्योंकि ये अपोजिट चीज़ें दिखाते हैं और ये इस बीच में तो आने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये कंजंक्शन होते हैं और ये दो क्लॉज के बीच में आते हैं। ये जो मे बी है और ये जो परहैप्स है, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, बस इनकी पोजीशन में फ़र्क होता है। मे बी सामान्यतः सेंटेंस की शुरुआत में आता है और परहैप्स शुरू में और बीच में दोनों जगह आ सकता है। हमें यहाँ सेंटेंस के बीच में चाहिए, इसलिए परहैप्स आपका आ जाएगा। मे बी का मतलब भी शायद होता है और परहैप्स का मतलब भी शायद होता है। आगे देखेंगे, 8 out of 10 Korean women in their twenties and thirties use an app. 10 में से 8 कोरियन वुमेन उनके ट्वेंटीज़ में और थर्टीज़ में, यानी 20 साल की उम्र में और 30 साल की उम्र में एक ऐप यूज करती है that dash like cosmetic specific. वो ऐसे काम करता है कॉस्मेटिक स्पेसिफिक के तरीके से काम करना, यानी कि फंक्शन करना, दैट फंक्शंस। डिसॉल्व होना, घुलने का कोई सेंस नहीं है, माल फंक्शन का सेंस नहीं है और स्टॉप का सेंस नहीं है।
तो आपका फंक्शन का सेंस है। तो ये आपका पूरा क्लोज टेस्ट हो जाता है। ये आपका सेट नंबर टू था। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक अभी से कर दीजिए। कल का इवेंट भी लग चुका है, उसको भी आप अभी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी लोगों तक। ज़्यादा से ज़्यादा इस 11 दिन 11 सेट्स को जितना ज़्यादा प्यार आप दोगे, इस 11 दिन 11 सेट के ख़त्म होते ही उतनी ही बढ़िया सीरीज आपके लिए हम फिर से इस सेट चैनल पे लेके आएंगे। सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दें। आपके लिए हमेशा से इसी तरीके का बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करते आए हैं, करते रहेंगे। ये हमारी तीन किताबें हैं। इसके अलावा इन किताबों के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये मेरा बैच है जो कि आरजी विक्रमजीत ऐप पे अवेलेबल है। english का रिकॉर्डेड बैच है, इसमें कंप्लीट english पढ़ा रखी है बड़े डिटेल्ड अंदाज में। तो आप सभी लोग इस बैच में एनरोल कर सकते हैं जो बच्चे एनरोल करना चाहते हैं। बाकी तीनों किताबें मेरी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और बुकस्केप हर जगह अवेलेबल हैं, आप जाके वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। इस क्लास की जो पीडीएफ आपको मिलेगी वो हमारे टेलीग्राम वोकैब वंडर्स और english बाय प्रशांत सर दोनों जगह मिल जाएगी। बाकी भाई मेरा इंस्टाग्राम का जो हैंडल है वो थोड़ा सा चेंज कर दिया हमने, और वो आजकल ये है Prashant Solanki, Prashant underscore Solanki underscore English. अकेला प्रशांत सोलंकी मिला नहीं था तो लास्ट में english भी हमने लिख ही दिया है ना। तो ये हमारा आपका इंस्टाग्राम हैंडल है, तो आप जाके वहाँ पे भी हमें ज़रूर फॉलो करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए रखेंगे इतना ही, बाकी मिलेंगे कल। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।